पूरा श्रे दिया जाना चाहिए जब से लॉक्टाम हुआ है तब से जिला कलेक्टर आनंदी हो या पुले सदिक्षक कैलास चंडर विश्णोई ने इस्तिती पर पूरी नजर रखी जिसकी वज़से यह इस्तिती बनी हुई है दूसरी तरफ डॉक्टर और चिकट्सा कर्मी भी पूरी इस्तिती पर नजर बनाय हुए है आईए सुनते हैं CMH उदिनेश खराडी उद्यपूर के बारे में क्या कहते हैं उद्यपूर जिले में आज दिनां 29 मार्श तक अभी तक एक भी पोजिटिव केस नहीं मिला है आप सभी जनता का उद्यपूर के निवाइसों का बड़ा सेहोग अब तक मिला है आप सभी से यही गुजारी से के सब के सब अपने घरों में रहें हमको जो लोग बाहर से आये हैं जो लोग अदर इस्टिक से आये हैं जो लोग अदर स्टेट से आये हैं जो लोग विदियो से आये हैं उन लोगों को हमको 14 देस तक घर पे ही रहना है किसे से मिलने नहीं देना है और हम कभी गर से बाहर नहीं निकलना है अगर हम कुछ सामान की लेने जाते हैं इरानी दुकान पे सबजी की दुकान पे ठेले पे वहां पे लंबी लाइन थोड़ी एक-एक मीटर की दूरी मेंटेन धखनी है अभी तक हमारा इंडिया, हमारा राजस्तान, हमारा उद्यपूर लगबग लगबग इससे जूज रहा है और कंट्रोल किये हुए है अभी उद्यपूर जेलेन ने अच्छा कंट्रोल कर रखा है, हमको थोड़ा सा पेसेंस रखते हुए और भी लोगडाउन तब इसको श्तित्य को बनाय रखना है, दन्यवारा CBC News राजस्तान की ये खबर आपको कैसी लगी? नीचे कमेंच करके ज़रूर पताएं अगर आप YouTube पर देख रहे हैं तो CBC News का चैलन्ज सब्सक्राइब करिए, पास में दिख रहे हैं बेल आइकन को भी दबाईए ताकि जब भी हम आपके लिए कोई खबर, कोई जानकारी लेकर आएं तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकिशन पहुचे अगर आप Facebook पर देख रहे हैं तो CBC News का पेज लाइक करिए, अगर आप Instagram पर देख रहे हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं आपको बता दे कि CBC News आपको सही और सची जानकारी देता है, खबरों में आपको आगे रखता है आप हमें सब्सक्राइब करके, फॉलो करके हमारा मेनोबल बढ़ाईए, ताकि हम आपके लिए आपको आगे रखने के लिए पूरे जोश के साथ चुले रहे हैं हमारा मिशन है आप तक सच और विल्कुल सही जानकारी पहुचा रहे हैं